केसर बा देगी Rukmini को Gift और मांगेगी उसे एक साल के अंदर उससे बच्चा।
Subscribe and hit the bell icon to never miss another update from India Forums.
Serial Aankh Micholi में आप सभी देख रहे हैं कि केसर ने सुमेध के चलते Rukmini को एक मौका दिया है और साथ ही यहाँ उसे कहा है कि उसे उसे एक अच्छी पत्नी और अच्छी बहू बनकर रहना होगा, साथ ही अपने सारे सपने, अपनी सारी डिग्रियाँ इस घर से बाहर फेंक देना है। यहाँ आप देखेंगे उससे भी बड़ी बात यह है कि Rukmini इन सारी बातों के लिए तैयार हो जाती है, चाय का पतीला उठाती है और चाय वाली बनने के लिए तैयार हो जाती है, मतलब सुमेध का पग पग पर साथ देने के लिए तैयार हो जाती है और ये बात मल्हार को पसंद नहीं आती। खैर आप देखेंगे केसरबा को एक उम्मीद जगी है कि शायद सुमेध भाई का घर बस जाए और Rukmini सुधर जाए। अचानक से होगा बड़ा ट्विस्ट, Rukmini को केसरबा जाएगी साड़ी देने, सबसे महंगी साड़ी जो उसकी बेहद पसंदीदा है, और यहाँ पर उसे देते हुए कहेगी कि ये साड़ी तुम्हें दे रही हूँ और मुझे एक साल के अंदर इस घर में बच्चा चाहिए। कहती है कि पत्नी तभी पूर्ण होती है, एक लड़की तभी पूर्ण होती है जब वो माँ बनती है, और ऐसे में मुझे सुमेध की ज़िंदगी में खुशियाँ चाहिए, इस घर के लिए बच्चा चाहिए। अब देखना यह है कि Rukmini पर केसर जो इस तरह का प्रेशर बना रही हैं उससे Rukmini का क्या अंजाम होता है।